आज के इस वीडियो में हम O P three sixty webinar में एस सर के द्वारा दिए गए कुछ अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। अपडेट्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर किसी ने O P three sixty webinar को लाइव नहीं देखा है तो आप O founder back office login करके अपडेट सेक्शन में जाकर नोट्स को पढ़ सकते हैं। इसके अलावा रिकॉर्डिंग भी आ चुकी है तो रिकॉर्डिंग को भी आप लोग देख सकते हैं एंड समझ सकते हैं। तो इस वेबिनार में ऐसा ने तीन इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर किया है जिसके बारे में हम बात करेंगे। उससे पहले अगर हम मार्टी रेड एंड क्रिस सर की बात करें तो हर बार की तरह इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर किया है। रेड सर ने लास्ट सेवन डेज़ की रिगार्डिंग काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया कि onpassive में लास्ट सेवन डेज़ में क्या किया हुआ है। तो फर्स्ट अपडेट की अगर हम बात करें तो कुछ लोग उल्टे सीधे कमेंट करते हैं, मैसेज करते हैं, तो इसका ऐसा ने काफ़ी अच्छा यहाँ पर आंसर दिया है कि onpassive यहीं पर है और यहाँ पर रहने के लिए ही आया है, हमें डिफरेंट डिजिटल सॉल्यूशंस प्रोवाइड करने के लिए आया है, हमारे फ्यूचर को बेहतर बनाने के लिए आया है। It's gonna shock you, it's gonna impress you. अगर आप इसे जोक समझते हैं, प्रैंक समझते हैं तो शायद आप बिल्कुल गलत हैं फ्रेंड्स, क्योंकि अगर आप, अगर कोई यहाँ पर ह्यूमैनिटी से हेट करता है तो onpassive जो कर रहा है वह उनको पसंद नहीं आएगा। और जो भी फाउंडिंग मेंबर अच्छे से onpassive को समझते हैं, जो भी हमारे एफिलिएट्स हैं जो अच्छे से onpassive को समझते हैं, उन सभी को पता है कि onpassive जो भी कर रहा है वो हमारे लिए कर रहा है, हमारे फ्यूचर को बेहतर बनाने के लिए कर रहा है फ्रेंड्स। इसके अलावा अगर हम सेकंड अपडेट की बात करें तो सेकंड यहाँ पर Payment Processor के रिगार्डिंग ऐसा ने काफ़ी अच्छा इन्फॉर्मेशन दिया है, अपडेट दिया, कह सकते हैं कि गुड न्यूज़ दिया है जिसका हम सभी लोग वेट कर रहे थे फ्रेंड्स। एंड जैसा कि आप सभी को पता है कि 22 अप्रैल को मार्टी एंड क्रिस सर के लाइव सेशन में आकर ऐसा ने कुछ अपडेट दिया था जिसमें उन्होंने ये भी कहा था कि अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो मिड ऑफ मई तक हमें कुछ गुड न्यूज़ मिल सकती है। तो बिल्कुल फ्रेंड्स ऐसा ही हुआ। यस्टरडे O P three sixty webinar में ऐसा ने Payment Processor की रिगार्डिंग कुछ गुड न्यूज़ हम सभी के साथ शेयर किया है। अगर हम 25 अप्रैल की बात करें तो 25 अप्रैल को यानी कि गो अफ्रीका वेबिनार में Payment Processor की रिगार्डिंग ऐसा ने ये अपडेट दिया था कि Payment Processor के पास जो फंड होल्ड है तो उसको क्लियर करने के लिए लगभग 50 स्टेप्स यानी कि 50 स्टेप्स लगेंगे, जिसमें से 47 कंप्लीट हो गए हैं और 3 स्टेप्स बाकी रह गए हैं जो कुछ ही दिनों के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। तो ऐसा ही हुआ है फ्रेंड्स। यस्टरडे के O P three sixty webinar में ऐसा ने ये अपडेट दिया है कि Payment Processor की रिगार्डिंग जो 3 स्टेप्स बाकी रह गए थे वो भी अब कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स, कंप्लीट हो चुका है। जो भी लीगल प्रोसेस था, जो भी, अ, एडवोकेट के रिगार्डिंग जो भी यहाँ पे काम था वो सब कुछ यहाँ पे कंप्लीट हो गया है फ्रेंड्स। अभी कोई भी स्टेप्स बाकी नहीं है। तो पेमेंट के रिगार्डिंग जो भी प्रॉब्लम था वो सब कुछ ओके हो चुका है एंड कुछ ही दिन के अंदर किसी भी दिन हमें फंड रिसीव हो जाएगा। हमें फंड रिसीव हो जाएगा, इसका मतलब ये है फ्रेंड्स कि फ्यू डेज में किसी भी दिन जो फंड Payment Processor के पास होल्ड था वो फंड onpassive के अकाउंट में रिसीव हो जाएगा और फंड रिसीव होने के बाद हम पेमेंट्स एंड विड्रॉल्स के रिगार्डिंग आगे बढ़ेंगे। मतलब विड्रॉल का जो प्रोसेस है वो यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर ऐसा ने कुछ सप्ताह की बात नहीं की है फ्रेंड्स, यहाँ पर उन्होंने सिर्फ फ्यू डेज की बात की है, राइट। और जिस Payment Processor के थ्रू हमें यहाँ पर विड्रॉल रिसीव होने वाला है तो उसके रिगार्डिंग भी काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस हुआ है। तो फंड रिसीव होने के बाद जस्ट किसी भी दिन हम पेमेंट की रिगार्डिंग लाइव टेस्टिंग स्टार्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो वॉल्यूम है वो काफ़ी ज़्यादा है तो उसको भी हैंडल करना है, मतलब जो वॉल्यूम है विड्रॉल का तो उसको भी यहाँ पर हैंडल करना है, इसलिए टेस्टिंग भी काफ़ी ज़रूरी है फ्रेंड्स। इसके अलावा अगर हम थर्ड अपडेट की बात करें तो थर्ड अपडेट में ऐश सर ने ओक एंड मोबाइल ऐप, इसके अलावा अदर कुछ प्रोडक्ट के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन दिया है। ओक एंड मोबाइल ऐप के रिगार्डिंग उन्होंने बताया है कि ओक एंड का जो नेटिव मोबाइल ऐप है वो भी यहाँ पर रिलीज होने वाला है और हमारा जो OVerify है वो भी लगभग सेम स्टेज पर है। इसके अलावा हमारे कुछ और भी प्रोडक्ट्स हैं जो यहाँ पर रिलीज होने के लिए रेडी हैं। बात करें अगर हम ओक एंड पैकेज की तो आप सभी को पता है कि जो हमारा विड्रॉल पेंडिंग है वो क्लियर होने के बाद ओक एंड के जो न्यू पैकेजेस हैं वो भी हमें यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे। उसके रिगार्डिंग यहाँ पर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया जाएगा। तो ऐसा यहाँ पर कुछ और भी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते थे बट अधिक इन्फॉर्मेशन ऐसा ने शेयर नहीं किया है। जब भी सही वक्त आएगा तो और भी अधिक इन्फॉर्मेशन ऐसा हमारे साथ शेयर करेंगे फ्रेंड्स। तो ये था OP360 webinar में ऐसा के द्वारा प्रोवाइड किया गया थ्री इंपॉर्टेंट अपडेट्स। इसके अलावा अगर हम अदर पॉइंट्स की बात करें तो अगर आपने ओ मीडिया का ऑफिशियल फेसबुक पेज चेक किया होगा तो यस्टरडे एक पोस्ट किया गया था जिसमें ये इन्फॉर्मेशन दिया गया था कि something big is coming soon and stay tuned for a major announcement, यानी कि कुछ बड़ी चीज़ें जल्द ही आ रही हैं, यहाँ पर मेजर अनाउंसमेंट किया जाएगा। तो देखते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पे क्या अच्छी न्यूज आती है, क्या यहाँ पर, आ, मेजर अनाउंसमेंट किया जाता है। तो जब भी कोई अनाउंसमेंट किया जाएगा तो उसके बारे में हम सभी को यहाँ पर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हम न्यू वेबसाइट की बात करें तो यस्टरडे आप सभी को पता है न्यू वेबसाइट हमारी लाइव हो गई थी, जो हमारा वेब पेज है onpassive dot com official website का। तो न्यू वेब पेज काफ़ी अच्छा है, अगर आपने चेक कर लिया बहुत अच्छी बात है, नहीं चेक किया तो आप विजिट कीजिए ऑफिशियल वेबसाइट को। जो वेबसाइट है उसका जो डिज़ाइन है काफ़ी ज़बरदस्त है, जो कलर है, थीम है, जो लुक है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त है। तो वेबसाइट को आप लोग विजिट कीजिए, साथ में ब्लॉग सेक्शन को आप लोग चेक कीजिएगा। जो हमारे नए ब्लॉग हैं तो टाइम निकाल कर जब भी आपको टाइम मिले तो न्यू ब्लॉग को आपको ज़रूर पढ़ना है फ्रेंड्स। इसके अलावा अगर हम कैमरा प्रीव्यू की बात करें तो आप सभी को पता है कि ओकएंड में हमारा एक फीचर प्रोवाइड किया गया है कैमरा प्रीव्यू का।
तो जब भी आप एज अ होस्ट वेबिनार को स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करने के बाद जब भी आप अपना वीडियो ऑन करते हैं तो वीडियो ऑन करने का जो ऑप्शन है वहीं पर आप सभी को पता है एक सिंबल का जो ऑप्शन होता है, आइकॉन होता है, उस पर आपको क्लिक करना होता है। क्लिक करते ही जो कैमरा प्रीव्यू का जो पेज है वो आपके सामने ओपन हो जाता है। तो वहाँ पर जो आपका क्वालिटी है, जो आपका रेजोल्यूशन है, उसको आप कम कर सकते हैं, लो कर सकते हैं, मीडियम कर सकते हैं, हाई क्वालिटी यानी कि एचडी में कर सकते हैं, अल्ट्रा एचडी में कर सकते हैं, फुल एचडी में कर सकते हैं, राइट। ये तो आपको अच्छे से पता है। इसके अलावा एक न्यू ऑप्शन वहाँ पे ऐड हुआ है जो वहाँ पे रेजोल्यूशन को कम करने का ऑप्शन है, जो सेटिंग का ऑप्शन है, तो उसके जस्ट नीचे वीडियो का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो दो ऑप्शन आपके सामने नजर आएगा, फ्रंट एंड बैक। यानी कि अगर आप फ्रंट कैमरा को ओपन करना चाहते हैं तो फेसिंग फ्रंट पे क्लिक कर दीजिए, एंड अगर आप बैक कैमरा को ओपन करना चाहते हैं तो फेसिंग बैक को क्लिक कर दीजिए। इससे क्या होगा, आपका फ्रंट कैमरा ऑन हो जाएगा और बैक कैमरा भी ऑन हो जाएगा। यानी कि आपकी जो भी चॉइस है, अगर आप बैक कैमरा ऑन करना चाहते हैं तो बैक भी ऑन कर सकते हैं, एंड अगर आप फ्रंट ऑन करना चाहते हैं तो आप फ्रंट भी ऑन कर सकते हैं। हालांकि ये ऑप्शन आपको सेटिंग में भी मिल जाएगा। जब भी आप ओकन वेबिनार पेज पर होते हैं तो वेबिनार पेज पर सबसे ऊपर जो सेटिंग का ऑप्शन है, तो जब भी आप सेटिंग वाले ऑप्शन में जाते हैं और वहाँ पर अगर आप वीडियो पे क्लिक करते हैं तो क्लिक करते ही सबसे ऊपर आपको कैमरा सिलेक्ट करने का ऑप्शन नज़र आता है। कैमरा का जो व्यू होता है तो वो सिलेक्ट करने का ऑप्शन होता है, तो वहाँ से भी आप फ्रंट या बैक सिलेक्ट करके अप्लाई कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप फ्रेंड्स बहुत ही आसानी से कैमरा व्यू को, जो आपका प्रीव्यू है उसको आप सेट कर सकते हैं। बैक करना है बैक कर सकते हैं, या फिर फ्रंट का ओपन करना है वो भी कर सकते हैं। अगर रेजोल्यूशन को कम ज़्यादा करना है, लो, मीडियम, एच डी में, अल्ट्रा एच डी में, फुल एच डी में, जो भी आपको करना है वो आप बहुत ही आसानी से सेट कर सकते हैं। तो ये थे फ्रेंड्स कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसके रिगार्डिंग मुझे आपसे बात करनी थी। उम्मीद है कि ये सभी पॉइंट आपको आसानी से समझ में आ गए होंगे एंड ये वीडियो भी आपको इन्फॉर्मेटिव ज़रूर लगी होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिएगा एंड चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।